हे गाईज, वेलकम बैक टो आउर चैनल, गाईज मैं हूँ शुभांगी और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ हर बार की तरह काफी सारे कमाल के गैजेट, अगर आपको ये किचन गैजेट पसंद आते हैं, तो आप इन्हें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दी गैलिंग स परचस कर सकते हैं, डेकोरेटिंग किट, दोस्तो अब मिलिये इस कमाल के कम्पैक साइज गैजेट हैं, जो आपको ताफी जादा यूनिक लगेगा, एक तरह की डेकोरेटिंग किट होती हैं, जो अलग-अलग फायू नोजल के साथ आती हैं, आप इसकी हेल्प से कई सारे टीशेश को डेकोरेटिंग कर सकते हैं, और अलग-अलग डिजाइन बना सकते हैं, इस गैजेट की हेल्प से आप केक्स, कपकेक्स को घर पर ही डिजाइन कर सकते हैं, हनी डिस्पेंसर, दोस्तो नॉर्मली हनी का यूस बहुत लोग ग्रीन टी में और अलग-अलग टीश मे करते हैं तो गाइस आप सभी के लिए आज मैं लेकर आई हूँ यूनिक हनी डिस्पेंसर बस सिंपली हनी को इसमें फिल करके इसे क्लोज कर लिजे और फिर इसके टाप को हटा कर आप सिंगल प्रेस में हनी को बाहर निकाल पाएंगे गाइस ए डिस्पेंसर ट्रांस्परन्ट होने के कारण आपको हनी की कॉंटिटी बाहर से दिख जाती हैं और गाइस इस डिस्पेंसर के वज़े से आपका हनी वेस्ट नहीं होगा आप इसका यूज हनी के अलावा केचप और सॉल्ट के लिए भी कर सकते हैं गुड ग्रिप्स चॉपर दोस्तों चॉपर तो कई तरह के होते हैं लेकिन ए चॉपर काफी आडवांस और यूनिक है बस आपको नीचे वाले कंटेनर में वेजिटेबल को डालना है और इसे उपर से प्रेस करना है आपकी वेजिटेबल पर्फेक्टली चॉप हो जाएगी और हाँ गाईज आप इसमें सभी वेजिटेबल चॉप कर सकते हैं तो गाईज आपको ये चॉपर पसंद है तो आप इसे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दीगाई लिंग से पर्चेस कर सकते हैं एक बाइट मेकर गाईज अब देखते हैं एक कमाल का गैजेट गाईज आप इसमें नाइन अलग-अलग बाउल में एक साथ एक बाइट रेडी कर सकते हैं बस इसके सरफेस पर थोड़ा पानी डालिए और सारे इंग्रिडियंट को इस बाउल में फिल कर लिजे और पूची मिनट में पर्फेक्ट एक बाइट रेडी हो जाएंगे और हाँ गाईज आप चाहें तो इसमें एक ब्रेट भी बना सकते हैं आपको इस वीडियो पसंद है तो वीडियो को लाइक करें शेर करें और चैनल को सब्स्राइब करें इस वीडियो के लिए कीप सपोर्टिंग कीप वाचिंग